गुरुजी, वैशेषिक दर्शन क्या है, कृपया विस्तार से बताएँ।
प्रश्न है, वैशेषिक दर्शन क्या है? तो जैसे हम सीरीज में लेते ही है, पिछली बार बताया था, न्याय दर्शन के बारे में बताया था। तो प्रश्न आया कि अभी न्याय और वैशेषिक दो बताए थे, तो उसमें ये दोनों का दर्शन का जोड़ है, तो वैशेषिक दर्शन क्या है? तो मैं थोड़ा बताता हूँ उसके विषय में। वैशेषिक दर्शन का नाम विशेष नाम के पदार्थ से पड़ा है। विशेष नाम के पदार्थ को जो स्वीकार करता है वो वैशेषिक दर्शन है। विशेष से संबंधित वैशेषिकम, ये इसका अर्थ है। तो विशेष क्या है पदार्थ, वो वो पत, वो होना चाहिए। अब विशेष पदार्थ को थोड़ा समझते हैं तो वैशेषिक दर्शन का नाम समझ में आ जाएगा। तो विशेष पदार्थ वो है कि जैसे कि परमाणु होता है ना, तो माने कि एक मैं उदाहरण देता हूँ कि दो वस्तुएं अलग-अलग क्यों होती है। जैसे कि एक इधर कोई पड़ा है वस्तु, एक इधर कोई पड़ी है, दोनों घट पड़े हैं, मतलब घड़ा पड़ा है दोनों, तो दोनों घड़े अलग-अलग क्यों है? तो दोनों क्यों अलग-अलग है? तो उसका एक जवाब है कि दोनों के अंग अलग-अलग है, दोनों के अवयव अलग-अलग है, पार्ट्स अलग-अलग है। जिसके पार्ट्स अलग-अलग है वो वस्तु अलग-अलग है। अब इसके पार्ट्स अलग है, इसके पार्ट्स अलग है तो अलग है। अब उसके पार्ट्स क्यों अलग है? तो उसके पार्ट्स अलग है, इसके लिए अलग-अलग है। जैसे घड़ा, दोनों घड़े अलग-अलग है। अब वो घड़े दोनों अलग-अलग क्यों है? क्योंकि उनके पार्ट्स अलग-अलग है। उसके पार्ट्स क्यों अलग-अलग है? क्योंकि उसके पार्ट्स अलग-अलग है। उसके पार्ट्स अलग-अलग क्यों है? क्योंकि उसके पार्ट्स अलग-अलग है। तो ऐसे क्यों अलग-अलग है वस्तु? क्योंकि जो रॉ मटेरियल है वस्तु का वो दोनों अलग-अलग है, उसके पार्ट्स अलग-अलग है। ऐसा कहाँ तक हम जा पाएंगे? तो परमाणु तक जा पाएंगे। परमाणु क्यों अलग-अलग है दोनों? अब परमाणु के तो कोई पार्ट्स नहीं होते हैं, तो ये जवाब नहीं दे सकते कि दोनों परमाणु क्यों अलग-अलग है। तो उसमें परमाणु में भी एक विशेष नाम के पदार्थ को की कल्पना की गई है कि एक कुछ ऐसा विशेष है जो ये परमाणु में अलग है और कोई एक विशेष पदार्थ ऐसा है कि जो ये परमाणु में अलग है। इसके लिए परमाणु अनंत है, परमाणु दिखते नहीं है, तो भी दो परमाणु अलग-अलग है। परमाणु के पार्ट्स अलग-अलग है ऐसा नहीं कह सकते, उसका कारण परमाणु के कोई पार्ट्स ही नहीं है, क्योंकि परम अणु, परम अणु मतलब जिससे कोई अणु नहीं है, इसको हम परम अणु कहते हैं। जैसे जिससे कोई पूज्य नहीं है, जिससे ज्यादा कोई पूज्य नहीं है, उसको क्या कहेंगे? परम पूज्य।
जैसे कोई जिससे कोई ज्यादा आदरणीय नहीं है उसको कहेंगे परम आदरणीय। अब जिससे कोई अणु नहीं है, मतलब अणु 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 करते गए तो अंतिम जो बचा उसको बताया परम अणु, तो उसका नाम हुआ परमाणु। परम अणु ये शब्द है वो सबसे पहले तो वेदों में आया है, लेकिन उसकी जो डेफिनेशन दी गई शास्त्रीय रूप से अनेक तर्कों से तो वैशेषिक दर्शन में दी गई। और इसके लिए वैशेषिक दर्शन के कर्ता का नाम कणाद है। कणाद क्यों है? क्योंकि कण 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 खाते थे वो, अन्न के कणों को खाकर उन्होंने जीवन गुजारा था और वो कण भक्ष कहते हैं उसको। तो कणाद इनके रचयिता है सूत्र के, वैशेषिक के। उसमें परमाणु की बहुत बहुत डिटेल बताया है वैशेषिक दर्शन में, परमाणु क्या है, उसे सृष्टि कैसे उत्पन्न होती है परमाणु से। अब इतना सूक्ष्मता से सबको जानना पड़ेगा, तभी वेदांत के जो उपदेश है जो अतिशय बुद्धि सूक्ष्म हो जाने के बाद ही फलित होते हैं या तो ज्ञात होते हैं। स्थूल बुद्धि से कुछ नहीं ज्ञात होता है, सूक्ष्म बुद्धि चाहिए। इसके लिए उपनिषद ने भी बताया है कि दृश्यते त्वग्रयया बुद्ध्या सूक्ष्मया सूक्ष्मदर्शी भी। ये आत्मतत्व किससे प्रकाशित होगा, कैसे जाना जाएगा, तो बताया सूक्ष्म या सूक्ष्मदर्शी भी। बुद्धि जब उतनी सूक्ष्म होगी, उतनी सूक्ष्म होगी तो आत्मतत्व पता चल जाएगा। क्योंकि जैसे ज्ञात से अज्ञात की ओर जाते हैं तो स्थूल से सूक्ष्म की ओर यात्रा होती है। स्थूल ज्ञात होता है, सूक्ष्म ज्ञात नहीं होता है। आपकी स्थूल बातें जो है वो आपको ज्ञात होगी, जगत को ज्ञात होगी, आपकी सूक्ष्म बातें ज्ञात नहीं होगी। तो ये सूक्ष्म बात बताते हैं, वो विशेष इसको कहते हैं कि परमाणु में रहने वाला कोई एक पदार्थ है, एक ऐसा कोई पदार्थ है जिसको विशेष कहते हैं और उसके नाम से वैशेषिक दर्शन का नाम पड़ा। ये एकमात्र ऐसा दर्शन है जो विशेष नाम के पदार्थ को स्वीकार करता है, परमाणु में रहने वाले। और उनके रचयिता कणाद मुनि है। कणाद मुनि ने पूरे वैशेषिक दर्शनों सूत्रों की रचना की है। वो सात पदार्थ को मानते हैं, द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय और अभाव। ये सात पदार्थ है, ये सप्त पदार्थ है। वो वैशेषिक मत उनको कणाद मुनि मानते हैं कि ये जगत में कहीं भी कोई भी पदार्थ देख लो, ये सात पदार्थ में से ही होगा कोई। तो ये वैशेषिक दर्शन बहुत ही डीप है, बहुत ही गहरा दर्शन है। और परमाणु की केवल कल्पना नहीं, परमाणु की व्याख्या देने वाला पहला दर्शन है ये। परमाणु जिसने बताया, जब एटम की थियरी आज इतनी आगे बढ़ी तो ओपनहाइमर ने बताया साइंटिस्ट ने कि परमाणु बम का जो परीक्षण किया गया, तो ये न्याय दर्शन ने सबसे पहले बताया कि परमाणु में इतनी शक्ति है और जैसे जैसे वो परमाणु तक जाते हम वो शक्ति का एक स्फोट हो सकता है। लेकिन न्याय दर्शन ने उसको आत्मा के लिए उपयोग किया या वैशेषिक दर्शन ने उसको आत्मा के लिए उपयोग किया। ये दोनों दर्शन कंबाइन परमाणु के विषय में एक समान है। तो वैशेषिक दर्शन का मुख्य रूप से विशेष पदार्थ को मानना, विशेष विशेष पदार्थ की व्याख्या करना ये है। तो ये वैशेषिक दर्शन कणाद मुनि ने लिखा और ये वैशेषिक दर्शन के अध्ययन से वैशेषिक सूत्र है, उसके ऊपर प्रशस्तपाद भाष्य है, प्रशस्तपाद मुनि ने लिखा हुआ। तो इनके अध्ययन से बहुत ही हमको जानने को मिलता है, गहराई समझ में आती है और भौतिक साइंस से उसका हम जब कंपेयर करते हैं तो हमारी बुद्धि गौरवान्वित होती है कि हजारों हजारों साल पहले किसी ने परमाणु को जान लिया था, किसी ने परमाणु की शक्ति को जान लिया था, किसी ने परमाणु की ऐसी अद्वितीय शक्ति को या विशेष नाम के पदार्थ को जान लिया था। तो ये वैशेषिक दर्शन का अभ्यास बहुत आवश्यक है, तो ही हम परमाणु के जैसी प्रक्रिया है, सृष्टि उद्भव की प्रक्रिया है, ये सब समझ पाएंगे। केवल एक दो प्रश्न से ये समझ में आने वाली बात नहीं है। इवन यहाँ तक हम बताते हैं कि आयुर्वेद का भी जिसको अभ्यास करना है उसको जैसे न्याय का अभ्यास आवश्यक है, ऐसे वैशेषिक दर्शन का भी आवश्यक अभ्यास है, क्योंकि परमाणु की प्रक्रिया जहाँ तक समझ में नहीं आएगी वहाँ तक पदार्थ का रूपांतरण कैसे होता है, पदार्थ का शक्ति में रूपांतरण होता है या नहीं होता है, पदार्थ पदार्थ में रूपांतरित होता है या नहीं होता है, इसमें बहुत सारे प्रश्न हमारे मन में ही रहेंगे, वो हम उससे कन्विंस नहीं होंगे, उसके उत्तर नहीं मिल सकते। इसके लिए वैशेषिक दर्शन का अभ्यास बहुत ही आवश्यक है। और वो अभ्यास होने के बाद क्या होगा तो बताते हैं कि न खलु धीमताम कश्चिद अविषयो नाम। जो ये सब दर्शन पढ़ लेता है उसको कोई भी विषय ऐसा नहीं रहता है जो उसको पता न चले, उसको बहुत कुछ बुद्धि सूक्ष्म हो जाती है तो बहुत विषय उसको तुरंत पता चल जाते हैं। तो इसके लिए वैशेषिक दर्शन का अभ्यास आवश्यक है। तो दर्शन शास्त्रों की श्रृंखला में हम आगे देखेंगे। आज वैशेषिक दर्शन का थोड़ा हमने परिचय देखा, संक्षिप्त में देखा, आज स्थूल रूप में देखा, थोड़े नाम से देखा, उसके कर्ता के नाम से देखा। अभी कभी समय मिलेगा तो हम बहुत सारे विषय इसके बारे में, वैशेषिक दर्शन के बारे में आज के विज्ञान के साथ अनुसंधान करके, आज के विज्ञान के साथ उसकी तुलना करके बताएंगे। नमस्ते, धन्यवाद।